Hello students, welcome again to my channel SandeepJainClasses। आज हम क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश लिटरेचर की टेक्स्ट बुक Prudence के नॉन फिक्शन कैटेगरी में first chapter Does Culture Matter by E.M. Forster की स्टडी करेंगे। इसके इस स्टडी के अंतर्गत हम इसका डिटेल्ड, अ, समराइज करते हुए इसको हम पढ़ेंगे और इसके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर्स भी डील करेंगे। यह ऐसे E.M. Forster की book two cheers for democracy से लिया गया है। E.M. Forster वर्तमान समाज में संस्कृति के गंभीर पतन के प्रति चिंता व्यक्त करते हुए हमारी प्राचीन सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित करने पर जोर देते हैं। आइए हम इस अध्याय का सारांश समझते हैं। कल्चर आज कई लोगों के लिए फॉरबिडन या निषिद्ध शब्द हो गया है। लेखक के अनुसार कई लोग जो हैं इस शब्द को पसंद नहीं करते। Culture is a forbidden word. लेकिन ये एक ऐसी सुंदर विरासत है जो हमें हमारे पूर्वजों ने सौंपी थी और हमें आगे सौंपनी है। कई लोग जो परंपराओं को बोझ समझते हैं वे संस्कृति को पसंद नहीं करते और विज्ञान का हवाला देते हुए संस्कृति को हटा देना उचित समझते हैं। वो कहते हैं विज्ञान का युग है, संस्कृति का यहाँ कोई काम नहीं है। लेखक के अनुसार लोग दांते या सांता सोफिया को धीरे-धीरे भूल जाएंगे। वो इन महान कलाकारों को याद नहीं रखेंगे, अपने कार्यों में व्यस्त रहेंगे और खाली समय में सस्ते मनोरंजन से अपना दिल बहलाएंगे, क्योंकि उनके पास संस्कृति को समझने की क्षमता ही नहीं होगी। यह संभावना अत्यंत भयानक है और संस्कृति को बचाया जाना चाहिए। लेखक की संस्कृति में असीम आस्था है और वे चाहते हैं कि लोगों की भी इसमें आस्था बनी रहे, उनकी समझ बनी रहे। कई बार आस्था हमें रूखा भी बना देती है और हम, अ, कई लोगों पर तीखे कमेंट भी कर देते हैं। जैसे लेखक ने एक उदाहरण देते हुए बताया है कि प्रेम गीतों के महान संगीतकार वाद्यवादक सर रिचर्ड टेरी ने एक बार ब्लैकपूल के युवा संगीतकारों पर यह टिप्पणी कर दी थी कि बड़े होकर या तो वे मनुष्य हो सकते हैं या चर्च गायक। यानी उन्होंने उन मिथ्याभिमानी और चतुर अभिव्यक्ति वाले और सस्ता मनोरंजन देने वाले गायकों का उपहास उड़ाया, उन्होंने उनका मजाक बनाया। उनके इस कमेंट से लेखक तो बहुत प्रसन्न हुआ, लेकिन वे युवा गायक नाराज हो गए और चिढ़कर उन्होंने सर रिचर्ड जैसे महान कलाकार को बुरा भला कहा, अपनी अहमियत उनके सामने साबित करते हुए अपने आप को ज़्यादा बड़ा बताया।
लेखक के अनुसार सर रिचर्ड जैसे महान संगीतकार कभी-कभी आक्रामक होने का अधिकार रखते हैं। वो कई बार आक्रामक टिप्पणी कर दिया करते हैं, ये उनका अधिकार है, क्योंकि उन्होंने संस्कृति की सेवा की है, उन्होंने संस्कृति को समृद्ध किया है। पहले भी लोग महान सांस्कृतिक रचनाओं का उपहास उड़ाया करते थे, लेकिन वो उपहास जो था वो हास परिहास तक सीमित हुआ करता था और खुश मिजाज टिप्पणियों तक सीमित हुआ करता था। लेकिन अब लोग इसका तिरस्कार उड़ाते हैं, लोग एक प्रकार की शत्रुता की भावना रखते हैं। श्रीमती लिएविस द्वारा इंग्लिश नॉवेल के उनके अध्ययन में बताया गया है कि पिछले 200 वर्षों में बेस्ट सेलर साहित्य हालाँकि कुछ सिद्ध नहीं कर पाया, लेकिन धीरे-धीरे इसकी शक्ति समझ में आ गई। आज के फेमस नॉवलिस्ट जो हैं वो एक दूसरे को पसंद नहीं करते, एक दूसरे से ईर्ष्या करते हैं, विद्वेष रखते हैं, गुस्सेल बन गए हैं और उन्हें सपोर्ट करते हैं सस्ते प्रेस और पुस्तकालय। उन्हें इन सस्ते प्रेस और पुस्तकालयों का समर्थन प्राप्त होता है। एक बार एक उदाहरण बताते हुए यहाँ लेखक कहते हैं कि एक बार एक फेमस कॉमेडियन का प्रसारण समय बीबीसी ने घटा दिया, जिससे वो कॉमेडियन नाराज हो गया। उसकी ये नाराज़गी जो है बीबीसी पर भारी पड़ने लगी। बीबीसी को उसे मनाने हेतु बड़े जतन करने पड़े और तब जाकर वो भविष्य में बीबीसी हेतु काम करने को तैयार हुआ। बीबीसी की सारी हेकड़ी यहाँ पे उसके सामने निकल गई और टाइम्स जैसे एक फेमस अखबार में मुख्य पेज पर इसके बारे में एक लेख छपा। लेकिन लेखक के अनुसार उस कॉमेडियन के स्थान पर यदि कोई महान कवि होता, कोई महान दार्शनिक होता, उसकी वार्ता या प्रसारण को बीबीसी द्वारा काट दिया जाता तो बीबीसी के द्वारा इस प्रकार की क्षमा याचना शायद ही की जाती है। वो कवि या दार्शनिक यदि नाराज हो जाता तो बीबीसी द्वारा शायद ही उसे मनाया जाता। अर्थात वास्तविक संस्कृति के जो संवाहक हैं, जो उसके वाहक हैं, उनकी अब कोई पूछ नहीं है, उनको कोई पूछने वाला नहीं है। वास्तविक संस्कृति का अनादर किया जा रहा है, उन्हें अनावश्यक मानकर उनका तिरस्कार किया जा रहा है। इस अशांत युग में हमें प्राचीन सामग्री को नदी पार तक ढोना पड़ता है, अर्थात नदी के इस पार से उस पार ले जाना पड़ता है। इसको इस तरह से समझें कि प्राचीन महान रचनाओं की अत्यंत परिश्रम करके खोज करनी पड़ती है और उसे वर्तमान समय में प्रस्तुत करना पड़ता है।
लोग दिनों दिन इन महान रचनाओं को समझने और इनका आनंद लेने की क्षमता को खो रहे हैं। उन्हें समझ में ही नहीं आ रहा, वो इन रचनाओं के अंदर की जो महानता है उसको समझ नहीं पा रहे हैं। उनकी एक क्षमता कम हो गई है, खो गई है। यदि ये क्षमता समाप्त हो गई तो ये पुस्तकें, ये चित्रकला, ये संगीत, ये सभी संग्रहालय में ही डूब जाएंगे और नष्ट हो जाएंगे। परंपराओं द्वारा इन्हें समझने की जो क्षमता अर्जित की गई थी वो समाप्त हो जाएगी। एक उदाहरण द्वारा लेखक बताते हैं कि सिंक्लेयर लेविस ने अपने नॉवेल बेबिट में एक ऐसी सभ्यता का वर्णन किया है जिसकी कोई परंपरा नहीं है, जिसकी कोई संस्कृति नहीं है, और वो सभ्यता एक निकृष्ट और निम्न स्तर का जीवन यापन किया करती है। उसके पास क्योंकि अपनी कोई सांस्कृतिक धरोहर नहीं है, ना उनमें संस्कृति की कोई समझ है, तो वो बिना संस्कृति का एक निकृष्ट जीवन यापन करती है। एक अन्य उदाहरण में एक किताब से लेते हुए लेखक बताते हैं कि मृतात्माओं से वार्ता करवाने वाले मीडियमिस्टिक द्वारा जब इटली के महान कवि दांते की आत्मा को बुलाया जाता है तो दांते जो उनकी आत्मा को जो बुलाया जाता है, जो युवा अवस्था में कुछ झुलसी हुई है, वो कुछ हास परिहास व व्यंग्यात्मक हंसी के पश्चात पुनः नारकीय यंत्रणा में चले जाते हैं, पुनः नरक की वेदना को सहन करने के लिए चले जाते हैं। वो एक कॉमेडियन बन चुके हैं। ऐसा लगता है कि उन्हें समझने की क्षमता लोगों में अब रही नहीं, अर्थात दांते की महानताओं, महानता को लोग अब समझ नहीं पा रहे हैं। उनकी जो छवि है वो परपीड़क के रूप में उनके बीच में स्थापित हो गई है और उनकी इस छवि की वो लोग निंदा कर रहे हैं। दांते की डिवाइन कॉमेडी से एक उदाहरण देते हुए लेखक लिखते हैं कि मेरा पालन पोषण करना सर्वोच्च बुद्धिमानी, अति प्राचीन व मजबूत ईश्वरीय कार्य था। ये उनकी डिवाइन कॉमेडी से एक उदाहरण था। लेखक के अनुसार दांते, शेक्सपियर आदि इन महान कलाकारों और इनकी महान कृतियों के अभाव में लोग न जाने किस युग में पहुंच जाएंगे। अर्थात हमारे पास में ये सांस्कृतिक विरासत नहीं होगी तो हम किस निकृष्ट स्थान पर पुनः पहुंच जाएंगे। संस्कृति के बिना ये जीवन एक भयानक दुस्वप्न के अलावा कुछ भी नहीं होगा। सबके लिए काम और सबके लिए खेल और जिसका कोई स्तर नहीं होगा, इस प्रकार का हमारा जीवन हो जाएगा। अगर आप परंपरा और संस्कृति को छोड़ देंगे तो आप काम और खेल को जोड़ने का अपना अवसर भी गंवा देंगे, क्योंकि परंपरा और संस्कृति जो है वो काम और खेल को आपस में जोड़ती है और इसके बिना हमारा जीवन नीरस हो जाएगा, बेकार हो जाएगा।
चर्च गायकों, बेस्ट सेलर साहित्यकारों, इलेक्ट्रिक वाद्य यंत्रवादकों, कॉमेडियंस और स्वप्न सुंदरियों में संस्कृति को समृद्ध करने की क्षमता नहीं होती है। लेखक के अनुसार ये संस्कृति को आगे नहीं बढ़ा सकते हैं। ये लोग बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, मिथ्याभिमानी होते हैं, स्वयं के आगे किसी को कुछ नहीं समझते हैं और अपने आप को अग्रिम पंक्ति में मानते हैं। तो लेखक के अनुसार ये इनका मिथ्याभिमान होता है। शिक्षित और भद्र लोग महासागर में स्याही की एक बूंद के समान ही हैं, अर्थात ये संसार में बहुत कम मात्रा में पाए जाते हैं, इनकी बहुत कमी है। लेकिन जिस प्रकार स्याही की बूंद जो है वो पानी में डालते ही और पूरे पानी में मिल जाती है, फैल जाती है, उसी प्रकार से संस्कृत जो सुसंस्कृत शिक्षित और भद्र लोग होते हैं वो भी बहुत मिलनसार होते हैं और आसानी से घुल मिल जाते हैं। संस्कृति अब समाजोपयोगी वस्तु या अभिजात्य वर्ग में सीढ़ी के समान नहीं रही, जैसा कि प्राचीन काल में हुआ करती थी। प्राचीन काल में सिर्फ अभिजात्य वर्ग तक सीमित थी और समाजोपयोगी वस्तु के रूप में सीमित थी, लेकिन अब इसमें परिवर्तन आ गया है। ये परिवर्तन श्रीमती वुल्फ द्वारा रचित रोजर फ्राई की जीवन गाथा में स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। तीन हजार साल की इस संस्कृति को समझना है, संवर्धित करना है तो हमें एक साथ आना होगा, हमें पास-पास आना होगा। जहाँ शोर शराबा हो रहा है तो आपस में मिल बैठ के फुसफुसा कर बात करनी होगी। यहाँ शोर शराबे से मतलब है कि जो संस्कृति से भटकाने वाली चीज़ें हैं उस ओर से हमें हटकर इस संस्कृति के शांत वातावरण में आना होगा। प्राचीन समय में यह सिर्फ अभिजात्य वर्ग के लोगों, अमीर और जमींदारी, जमींदार लोगों पर आश्रित थी और जिसके हमें कुपरिणाम भी भुगतने पड़े। लेखक ने एक उदाहरण दिया है कि फ्लैट का उदाहरण देते हुए बताया है, जैसे ऊपर वाले फ्लैट का हमारा पड़ोसी साहित्य, चित्र, संगीत, धुनें आदि को नहीं चाहता है। मान लीजिए कि वो इन सब चीज़ों को नहीं चाहता है, वो उन किसी चीज़ों को भी पसंद नहीं करता है जिसका हम समर्थन करते हैं, तो हमें उसे उस आंटी की तरह परेशान नहीं करना चाहिए जो एक झोला भरकर किताबें लेकर आ जाती है और ज़बरदस्ती उसमें से किताबें पढ़ने को देती है कि ये पढ़ के देखो, ये अच्छी है, ये किताब पढ़ो, और इस तरह से ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए। लेखक के अनुसार ऐसे व्यक्ति जो संस्कृति को नहीं चाहते हैं उन्हें चतुराई पूर्वक हमारे अनुकूलित करना होगा, अर्थात वो संस्कृति को समझने लगे, संस्कृति को चाहने लगे, ऐसा हमें एक विशेष प्रयास के द्वारा करना होगा।
आजकल के लोग संस्कृति के प्रति या तो उदासीन हैं, चाहे सेठ हो चाहे मजदूर हो, या फिर कम्युनिस्ट लोगों की तरह शंकालु हैं। लेखक के अनुसार हमें संस्कृति की सिफारिश करनी बंद कर देनी चाहिए, हमें लोगों को समझाना बंद कर देना चाहिए और उस चाची को किताबें अपने पास ही रख लेनी चाहिए, उसे ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए कि ये किताब ले लो, ये पढ़ के देखो। बिना कटुता और बिना अहंकार के आपको वहाँ से चले जाना चाहिए। लेकिन कठिनाई ये है कि संस्कृति भी धर्म की तरह उच्च आनंद प्रदान करने वाली है। जो व्यक्ति इसमें डूब जाता है वो इसका आनंद आकंठ महसूस करता है। इसे समझे बिना इसका आनंद लेना संभव नहीं है और जो संस्कृति का प्रशंसक बन जाता है वो स्वयं एक छोटा-मोटा कलाकार बन जाता है। वो दूसरों के इसकी जानकारी पहुंचाए बिना रोक ही नहीं सकता। वो ज़रूर जाके बताएगा इस चीज़ में ये खासियत है, ये देखो, ये करो। ये उसकी एक, एक मजबूरी बन जाती है। इससे आगे पहुंचाना उसकी अंतः प्रेरणा बन जाती है, उसके अंदर से एक प्रेरणा जागृत होती है कि इस चीज़ को मैं आगे बताऊं, आगे पहुंचाऊं। किंतु यह जो चमक है यह केंद्रीय भाग से, सेंटर से आनी चाहिए। ये, अ, इसे रोकना जो है वो पूरी तरह से अधार्मिक है, यानी इसका एक तरह से धार्मिक जितना महत्व होता है उस उतना इसका महत्व है कि इस संस्कृति की चमक को आप बिखेरें। अतः वह व्यक्ति धर्म प्रचार की भावना की तरह संस्कृति का प्रचार करता है जो उपयुक्त ही है, सही है। लेखक के अनुसार संस्कृति के संबंध में लोगों की उत्सुकता जागृत की जाए, उनके आनंद को बाहर लाया जाए, लेकिन हठधर्मिता ना करें, जबरदस्ती ना करें, एक सुसंस्कृत ढंग से ये काम किया जाए। लेखक के अनुसार संस्कृति के प्रचारक के रूप में हमारा मुख्य कर्तव्य ये है कि हम स्वयं को आनंदित करें, स्वयं उस आनंद को प्राप्त करें, निराश न हो और संस्कृति का प्रचार प्रसार करें। कलात्मक कार्य में यह अद्भुत विशेषता होती है कि उसके आनंद को, उत्तेजना को महसूस करने वाला, उसकी ताकत को अनुभव करने वाला स्वयं एक लघु कलाकार बन जाता है। इस प्रकार इस चैप्टर में हमने देखा कि E.M. Forster संस्कृति में पारंपरिक और गंभीर पतन के प्रति गहन चिंता को प्रकट करते हैं, संस्कृति को संरक्षित रखने पर जोर देते हैं, संस्कृति को समझने की क्षमता में वृद्धि हो इस पर जोर देते हैं और जो ज़्यादातर लोग आजकल जो सस्ते मनोरंजन के पीछे जा रहे हैं और संस्कृति जो है अपनी प्रतिष्ठा खो रही है उसके प्रति हमें सचेत करते हैं। तो आइए हम इसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर देखते हैं।
एक प्रश्न है, What kind of a civilization is described by Sinclair Lewis in his novel Babbitt? Sinclair Lewis द्वारा अपने नॉवल बेबिट में किस प्रकार की सिविलाइजेशन का, किस प्रकार की सभ्यता का वर्णन किया गया है? हमने इस पाठ में पढ़ा कि सिंक्लेयर लेविस ने एक ऐसी, अपने उपन्यास बेबिट में एक ऐसी सभ्यता का वर्णन किया जिसकी कोई संस्कृति नहीं है, जिसकी कोई परंपरा नहीं है, और इसके परिणाम स्वरूप वो बड़ा ही निम्न स्तरीय और केवल काम चला सकने वाला जीवन यापन करते हैं। उनके पास में मनोरंजन के कोई उत्कृष्ट साधन नहीं है, वो सस्ता मनोरंजन कर सकते हैं और बिना संस्कृति के उनका जीवन जो है वो निकृष्ट जीवन है। एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि why does Forster say that cultivated people are like a drop of ink in the ocean? Forster ये क्यों कहते हैं कि शिक्षित और भद्र लोग यानी कल्टिवेटेड पीपल जो हैं वो सागर में स्याही की एक बूंद के समान हैं। ये दो कारणों से वो ऐसा कहते हैं कि जो कल्टिवेटेड लोग हैं वो इस संसार में सागर की बूंद के समान हैं। पहला कारण ये है कि ऐसे लोग जो हैं इस संसार में बहुत कम पाए जाते हैं, इनकी संख्या सीमित है। और दूसरा कारण ये है कि स्याही की बूंद की भांति ये भी बड़े मिलनसार होते हैं और बहुत जल्दी अपने आसपास के वातावरण में आसपास के लोगों से घुल मिल जाते हैं, मैत्रीपूर्ण हो जाते हैं, सबसे अच्छा व्यवहार करते हैं। इन्हीं दो कारणों से फोस्टर ने कल्टिवेटेड पीपल्स को a drop of ink in the ocean कहा है। What does Forster mean by faith makes one unkind? Forster का यह कहने का क्या आशय है कि आस्था किसी को रूखा बना देती है, अनकाइंड बना देती है। हमने देखा यहाँ कि कोई भी व्यक्ति है, व्यक्ति है, कोई भी वस्तु है, उसमें आस्था होने से, एक फेद होने से व्यक्ति जो होता है उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ जाता है, उसका आत्मविश्वास बढ़ जाता है, वो भय रहित हो जाता है, निर्भय हो जाता है। और निर्भय होने से और उसका उस व्यक्ति या वस्तु में एक डीप आस्था होने के कारण वो व्यक्ति जो है उसके खिलाफ कोई भी चीज़ को स्वीकृत नहीं कर पाता है, किसी भी चीज़ को स्वीकार नहीं कर पाता है। इसी कारण से कई बार वो ऐसे लोगों पर जो उसकी इस बात का प्रतिकार करें या विरोध करें, उनके ऊपर वो आक्रामक हो जाता है, बड़ा अनकाइंड हो जाता है, रूखा हो जाता है और वो उसके ऊपर जो है उनके व्यवहार को सहन नहीं कर पाता है। तो वह उन व्यक्तियों के प्रति रूखेपन से पेश आता है जो उसकी उस आस्था के उसको विरुद्ध लगते हैं। इसीलिए यहाँ पे फोस्टर कहना चाहता है फेथ मेक्स वन अनकाइंड।
एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है, how does Forster defend culture and advocate its continuance in the modern context. Forster किस प्रकार से संस्कृति को डिफेंड करते हैं, रक्षा करते हैं और मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट में, आधुनिक परिप्रेक्ष्य में इसकी निरंतरता का किस प्रकार से समर्थन करते हैं। तो हमने इस लेसन के अंदर देखा कि आज के समय में, मॉडर्न युग में संस्कृति को एक फॉरबिडन शब्द मान लिया गया है, इसको निषिद्ध मान लिया गया है बहुत सारे लोगों के द्वारा। बहुत सारे लोग चाहते हैं कि संस्कृति जो है उसको हटा दिया जाना चाहिए, इसका कोई महत्व नहीं है, विज्ञान जो है इसको अपने आप इरेडिकेट कर देगी, इसका समूल नाश कर देगी। और आज वैज्ञानिक युग है। दूसरे चीज़ जो वो कहते हैं कि संस्कृति जो है बहुत ज़्यादा स्थान ग्रहण करती है, बहुत ज़्यादा समय लेती है और ये निर-, यह बेकार की वस्तु है। लेकिन फोस्टर मानते हैं कि हमारी जो सभ्यता है वो संस्कृति पर निर्भर है। तीन हज़ार सालों से ये जो संस्कृति हमारी चली आ रही है, इसने हमारी सभ्यता को सुसंस्कृत किया है, इसको परिवर्तित किया है, समृद्ध किया है। तो वो इस संस्कृति को बचाना चाहते हैं, उनकी इसमें बड़ी भारी आस्था है। तो हम अपनी परंपराओं को, अपनी संस्कृति को बचाएं, इसको समझें। जो इसकी समझ जो है हमारी दिनों दिन कम होती जा रही है, उसको हम वापस बढ़ाएं और लोगों में सांस्कृतिक समझ विकसित करें, लोग संस्कृति का आनंद ले सकें, ऐसा कोई तरीका ढूंढें। और लेखक के अनुसार जो संस्कृति को समझते हैं वो स्वयं भी एक छोटे-मोटे कलाकार हो जाते हैं, तो वो अपने आप संस्कृति का संवहन करते हैं, इसको आगे बढ़ाने का कार्य करते हैं। तो इसीलिए संस्कृति जो है उसकी रक्षा धर्म की भांति की जानी चाहिए, इसका प्रचार प्रसार भी धर्म की भांति किया जाना चाहिए, लेखक यहाँ पर ये चाहते हैं। तो आशा है कि आपको ये पाठ जो है भली भांति समझ में आ गया होगा। यदि आपको हमारे ये वीडियो लेसन अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक ज़रूर करें और यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।